हाई फ्रेंड्स आज तक हमने बच्चों के लिए मोरे सोईज बनाए थी लेकिन आज हम बनाएगे मामी बापा के लिए स्टोरी वीडियो एंड तक जरूर देखना और अपने मामे बापा को जरूर दिखाना जिला आप स्टोरी देखते हैं बहुत मसाएगा ये है मेरी मामी जो सुबे से काम शुरू करती है और रात काम खतन ही नहीं होते है अरे यार लेट हो गई आयो भी उठो लेट हो रहे हो अरे पीगो उठो लेट हो रहे हो बस आजैगी चल्दी उठो जल्दी आ तेरे बाड़ बनाओ बाई आयू बाई पीहू ममा ने हमेरे स्कूल भेज दिया पर अब पापा के बारी है स्कूल नहीं, ओफिस जाने की अरे सुनो उठो न आपने बुला था ना मेरे इस मिटिंग है लेट हो जाओगे ये है मेरे पापा जिनके ऑफिस आने का टाइम तो हमें पता है पर आने का टाइम नहीं पता अरे रुची टाइम क्या हुआ है? आट बंच गए? क्या? तुने उठाये क्यों नहीं पहले मुझे? तुने दो तीन आवाजे लगे रुची मेरा बैट का रगए? तुने लगे है तुने लगे है तुने पहले है और खाना पीन और अराम सब बाद मेरा ममी का पूरा दिन अलाम की तरह चलता रहता है अरे बादा बच गए? खाना बनाना है? और उधर बादा ओफिस में कभी किसी को टाट रहे होते हैं अरे रमी इस ते को किती बार बोलाया है डिलिव्टे डाइम से दिया कट मुझे पुछ भी नहीं सुननना है अभी डो गंटे में माल ले लेवर होना चाहिए आपर ये सर तिर्फ पर खावई होते हैं या मना रहे होते हैं हां पास नहीं गंटे में पहुचाओ और जब भी ममी लेटना चाहती है तो हम दोना है ना? अले मममी साइन से बुखने में युली बता होना को है ममा मैं साथ के लोना ममा केशन के टाइम हो क्या तूद में आदो आई आई आरे हो पापा हमेशा की तरह आज फिर लेट आए है ये कोई टाइम में गरा रहेगा? यार आज मेटिंग थी इंपोर्टेंट के साथ में त्यको बोलाई था लेट हो गया चलो खाना लेगा तो यार लेट हो गया तो स्नैक्स में ने खाली थोड़े बात बिल्कुल इच्छा नहीं मेरा सर भी बहुत तुक्ता है अभी बस सोईगे चलो लेकिन आज कुछ ऐसा होने वारा है जिससे पापा और ममी की लाइफ चेंज हो जाएगी क्या हुआ? ठग्या यार आज तो मेरी भी बैंट बच गई सुभे से इतना काम इतना काम रेस्ट तो बिल्कुल नहीं मिला और कमर ऐसे दुखरी है ना कि बस डॉक्टर भी पास सिलना ही पड़ेगा तो हाँ याब बहुत दिन होग है तेरा भी अपाइंट्मेंट पेंडिंग चल रहा है मेरा भी बीपी चेक करवाना है मुझे लगा रा मेरी बीपी बढ़ गया है डेखने संडे को चलते है संडे को? आप संडे को भी फ्री नी होते है अरी नहीं यार संडे को मुझे जायपड जाना है बोला था मेरे ताइम ही नहीं आपके पस अरे क्या हुआ है हुआ है आजा स्वय है नीत अभी तक? ममा आज मैं आपको साथ सोजाओ क्या क्यों? देदी के पास अपने रूप में जाकर सो ममा आज जाओ सो स्टोरी सुने मेटा आज तो मैं बहुत थक रही हूँ पीस आज जा ले तो आज जा ले तो मैं अभी आज बहुत थक गया हूँ याज आज तो बस मेरे सर दुखरा इतना वी पीखु को भुला पीखु को गुख स्टोरी सोना अग टीक है चलूंड शुना आ्शूना किसकी स्टोरी राजा रानी की या परी की या भूत की स्टोरी मैं आज एक मोची की स्टोरी सुनाऊंगी मोची एक गाउ में एक मोची रहता था वो उस गाउ का अकेला मोची था सुभे से लेकर रात तक पूरी मेहनत से काम करता था अर वाँ बहुत सारा काम है ती सही चपन में होगी तिन निकलते गए और उसे टाइब भी नहीं मिला फिर एक सुभे जब वो दुकान जा रहा था क्योंकि उसको चोट लग गई थी तो वो दुकान पर भी लेट पहुचा और अब उसके पास डॉक्टर के पास जाने के लिए भी समय दी वचा रहे इतने सारे जूते कैसे ठीक होंगे अरे मैं लोग खुद की चपल भी तो ठीक करनी है बैया मैं जूते ठीक कर दोगे बैंजी तो तिलिल लग गई है देखो पर में भी लग गई है पर में कैसे लग गई आपके वे खुद की चपल डूट गए थी ना सली लग गई ना चपल ठीक हुई ना चोट अब हो मोची विमार वोगा अब मैं दुकान का क्या होगा अफ अम में जूते का अंड ही करेग तब चल्दी से ठीक करवा देना है एक चीज़े बता तुमने ये स्टूरी क्या हमारे उपर बनाई है हाँ क्योंकि आप हमारे लिए तो बहुत काम काड़ते हो पर खुद का ध्यान नी रखते है अब मैं क्या बुरूतर को वैसे शायर ये सच्चा ही है कि हम अपने डेली क काम में एतने बिजी हो जाते हैं टाइम नहीं लिखा लखते हैं उससे हमें पता चल गया कि हमें अपना भी धियान लखना पड़ता है जब ही हम अपनी फैमिली का जहां टखपाएंगे और अब डॉक्टर का अपॉइंटमेंट कल कल से थोड़ी देर जॉकिंग भी करने च कि अब मिल जाते हैं इस्टोरी अगर पसंद आए तो लाइक करना और शेयर करना साले चलब योर्ट बाई बाई बाई